नमस्कार, जेन नेक्स्ट में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ निखिल सिंह और जेन नेक्स्ट यानी अगली पीढ़ी का कार्यक्रम, हमारे युवाओं का कार्यक्रम। हर बार हम जेन नेक्स्ट के इस खास कार्यक्रम में विविध विषयों पर, युवाओं से जुड़े हुए विषयों पर चर्चा करते हैं और आज का विषय है युवा और सूफीवाद। किस तरह से सूफीवाद आज भी प्रासंगिक है। दरअसल सूफीवाद है क्या? सूफीवाद यानी प्रेम और सौहार्द का संदेश। सूफीवाद यानी ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण का संदेश। सूफीवाद यानी अपने आप को शुद्ध करने का, अपने अंतर्मन को शुद्ध करने का संदेश। तो कुल मिलाकर ये एक मौजू विषय है, आज प्रासंगिक है। इसको देखने की बात है कि हमारे युवा इस पर किस तरह से सोचते हैं, क्या विचार उनके हैं और इस पर, इस विषय पर और आगे बातचीत के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान भी हैं। सुजात अली कादरी साहब हैं जो Muslim students organisation of India के जनरल सेक्रेटरी हैं और उसके अलावा अखलाक उस्मानी साहब हैं जो वरिष्ठ पत्रकार हैं। तो सबसे पहले विषय की शुरुआत करते हैं। अखलाक उस्मानी साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो सूफीवाद के जरिए आतंकवाद से निपटने के लिए या अतिवाद से निपटने की जो बात हो रही है, ये ओवरऑल कंसेप्ट क्या है, ये है क्या चीज, सूफीवाद से कैसे निपटा जा सकेगा, सूफीवाद क्या है और कैसे इससे निपटेंगे?
देखिए, इस समय जो पूरी दुनिया का मुस्लिम जगत है वो बहुत बड़े दोराहे पे खड़ा है कि उसे कौन सा रास्ता अपनाना है। और ये जो आतंकवाद की समस्या है ये मुस्लिम सोसाइटी के साथ क्यों है, इस पे हम अभी आप और आगे बातचीत में रोशनी डालेंगे। लेकिन फ़ौरन आपके सवाल का जवाब वो ये है कि इस्लामिक वर्ल्ड के सामने दो रास्ते बचते हैं कि वो क्या कट्टरता की तरफ जाएगा या वो सर्वधर्म सम्मान और सभी लोगों को साथ लेकर चलने वाली सूफीवाद की विचारधारा को अपनाएगा। अगर आप क्लासीफाई करें दुनिया में जो करीब छप्पन या साठ इस्लामी मुल्क हैं या जहां मुसलमान साइजेबल वॉल्यूम में मौजूद हैं, आप पाएंगे कि जहां-जहां मुसलमान सूफी विचारधारा को मानते हैं या वो बहुसंख्यक हैं, वो देश प्रगति कर रहे हैं। और जहां पर वहाबी विचारधारा या जिसको मैं कह सकता हूं कि कट्टरवादी विचारधारा या non Sufi thought of school को जो परफॉर्म कर रहे हैं, वो सारे मुल्क या तो बर्बाद हो रहे हैं या बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें, समाज की सारी धारा तय होती है युवाओं से, क्योंकि युवा एक साथ दो पोटेंशियल आपके सामने पेश करते हैं। या तो वो समाज को बदल दें और उसे एक पॉजिटिव रूप में इतना विकसित कर दें कि आप बहुत आगे जा सकते हैं, या एक ऐसी बर्बादी की क्रांति वो ला सकते हैं जहां पीछे आप नहीं जा सकते। सो Sufism बहुत प्रासंगिक है इस दौर में, क्योंकि पूरी दुनिया में इस्लामिक टेररिज्म को लेकर बहुत तीखी बहस चल रही है और मुझे लग रहा है कि अगर टेररिज्म की बात हो तो Sufism की बात हो, क्योंकि Sufism is the biggest antidote to terrorism.
तो शुजात अली साहब, जिस तरह से अभी अखलाक साहब ने बताया कि तमाम देशों में 60 से ज़्यादा मुल्कों की बात करें जहाँ सूफी स्कूल ऑफ थॉट फॉलो किया जाता है, हम हिंदुस्तान की बात करें, यहाँ विविधतावादी संस्कृति है, बहुलतावादी संस्कृति है, तमाम धर्म, संस्कृति, जाति, धर्म के लोग यहाँ पर रहते हैं। यहाँ पर किस तरह से सूफीवाद का प्रसार किया जा सकता है और वो फायदे लिए जा सकते हैं उससे जो जो कहीं ना कहीं अतिवाद पर या कट्टरता पर लगाम लगाते हो।
देखिए, मैं अखलाक साहब की बात को बिल्कुल सब्सक्राइब करते हुए आगे बढ़ता हूँ और हम पूरे, जैसा आपने बताया कि पूरा जो मुस्लिम जगत है वो दो विचारधाराओं में बटा हुआ है। एक सूफी विचारधारा है जो अमन और मोहब्बत की बात करती है, दूसरी विचारधारा जो अतिवाद की बात करती है। अगर हम हिंदुस्तान की परिप्रेक्ष्य में देखें तो आज़ादी से पहले की अगर हम बात करें, यानी यूनाइटेड इंडिया की, जिसमें बांग्लादेश पाकिस्तान था, तो आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन से पहले हिंदुस्तान में कोई भी आपको ऐसा एक वाक़या नहीं मिलेगा कि जब हिंदू और मुस्लिम दंगे या फसाद हुए हों। उसकी वजह यही कि ये हिंदुस्तान जो सूफ़ी संतों का देश रहा है और सूफिया कराम यानी जो सूफ़ी सेंट थे, उनका प्राइम ऑब्जेक्टिव यही होता था कि लोगों के दिलों को जोड़कर समाज को जोड़ा जाए।
जी।
वो धर्म के नाम पर जो प्रैक्टिसेस हैं उनको सेकंड पोजीशन पर रखते थे। पहला उनका मकसद होता था कि मानव की सेवा, इंसानियत, खिदमत खल्क, लोगों के दिल को ना दुखाया जाए। ये जब जब इस मिशन पे लेके समाज को वो आगे बढ़ाते थे तो देश आगे बढ़ रहा था।
जी।
उसके आज़ादी के बाद आप फ़ौरन देखिए कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की आपके सामने दो मिसालें हैं। आज पाकिस्तान जो मज़हब के नाम पर, धर्म के नाम पर एक राष्ट्र बना था, आज वहाँ क्या सिचुएशन है और किस तरीके से आतंकवाद की जड़ में वो देश गर्क हो रहा है। लेकिन वहीं पर हिंदुस्तान कि यहाँ तमाम मज़हब के मानने वाले हैं, लेकिन उनके आपस में वो उसी मोहब्बत और उसी मिलन और उसी भाईचारे के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
उसकी वजह यही कि यहाँ के समाज में लोगों ने मोहब्बत, भाईचारा और इक्वलिटी का पैगाम दिया। यहाँ के सूफिया कराम ने, यहाँ के जो दरगाहें, आस्थाने आपको मिलेंगे, आंकड़ा ये बताता है कि चौंसठ फीसद लोग, चौंसठ परसेंट लोग करीब दरगाहों पे जाने वाले वो बहुसंख्यक लोग हैं, यानी वो मुस्लिम नहीं, गैर मुस्लिम लोग हैं।
जी। जी। जी।
तो ये एक ऐसी विचारधारा है कि अगर इस विचारधारा को आज हम समाज में आगे बढ़ाएंगे तो लोगों को जोड़ने का काम मिलेगा, लोग आपस में जुड़ेंगे, उनके बीच मोहब्बत, आपसी भाईचारा और अमन का प्रचार होगा। और अगर इसके अगेंस्ट में हम उस विचारधारा को पनपने देंगे जिससे आज पूरी दुनिया तबाही मांग रही है, तो हिंदुस्तान का वही हश्र होगा जो आज पाकिस्तान का हो रहा है, सीरिया का हो रहा है, इराक का हो रहा है, या जो तुर्की का होने जा रहा है।
जिहाद को लेकर के बहुत सारा मिसकंसेप्शन कई बार आता है और यह आता है कि अभी ताहिरुल कादरी साहब ने भी कहा है कि जिस तरह से जम्मू कश्मीर में जिहाद के नाम पर दहशतगर्दी की जा रही है, यह इस्लाम में कहीं भी दी, दिया नहीं गया है और इस्लाम इसको कबूल नहीं करता है। तो यानी कि सूफीवाद की जरूरत हर जगह पे है।
और इसको गलत तरीके से, यानी कि जो जो आ, एक बार जिहाद की बात हो रही है उसको गलत तरीके से इंटरप्रेट किया जा रहा है।
बिल्कुल, आज सम, समझने की ज़रूरत इस चीज़ की है कि लफ्ज़ जिहाद यानी जो जिहाद वर्ड है उसको दरअसल उन लोगों ने हाईजैक कर लिया है जिनका रिलेशन ना तो इस्लाम से है और ना ही आ, किसी स्कूल ऑफ थॉट से है। मैं तो उन्हें ये कहता हूँ कि वो दरअसल इस्लाम का लिबादा पहनकर, इस्लाम का जो है फेस लेकर वो इस लफ्ज़ को इस्तेमाल कर दुनिया में मौजूद जितनी प्राकृतिक संसाधन है, नेचुरल रिसोर्सेज है, उनको लूटना चाहते हैं। आप मिडिल ईस्ट देख लीजिए, आज जो कत्ल गारत मची हुई है पूरे मिडिल ईस्ट में है और इसका एक ही मकसद है कि वो किसी तरीके से धर्म के नाम पर एक ऐसा स्टेट बनाएँ ताकि लोगों की धार्मिक भावनाओं की वजह से लोगों को धर्म के नाम पर शामिल करें और एक स्टेट बनाएँ, सो कॉल्ड इस्लामिक स्टेट बनाएँ और फिर वहाँ मौजूद जितनी धार्मिक जितनी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका इस्तेमाल अपने अपने ज़ात के लिए करें। तो लफ्ज़ जिहाद का गलत इस्तेमाल हो रहा है।
जी।
जिहाद का मतलब ये है कि अगर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि जिहाद क्या है, आ, तो आपने कहा कि अपने नफ्स से, यानी आपकी जो
इच्छाएँ।
इच्छाएँ हैं, इच्छाओं पर काबू पाने का नाम जिहाद है।
बिल्कुल, यानी कि अपने को शुद्ध करने का, अंतर्मन को पवित्र करने का, अपने अंदर की बुराइयों से लड़ने का नाम जिहाद है। अखलाक साहब, जिस तरह से देख रहे हैं कि आजकल अब सूफीवाद को लेकर के और देश में इसको प्रसार को लेकर के इसकी ज़रूरत महसूस की जा रही है। अभी हमने चर्चा भी की, वर्ल्ड सूफी फोरम कॉन्फ्रेंस भी चल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार इस बात को कहते रहे हैं कि अगर आतंकवाद से निपटना है तो सूफीवाद जो है उसका एक तरीका हो सकता है। क्या तरीका वास्तव में हो सकता है, क्या मोडस ऑपरेंडी होगी इसकी, कैसे निपटा जा सकता है, युवाओं में इसके प्रसार के लिए क्या कुछ किया जाए?
देखिए, दो सिस्टम है, इसमें दो बातें हैं। आपने सवाल बड़ा खूब सुंदर किया है कि अगर सूफीवाद को प्रश्रय देना है तो सवाल यह है हटाना किसे है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये, ये अगर ये समझना चाहते हैं कि जमुना के उधर क्या है तो जमुना के पार जाना होगा। मैं कहना यह चाह रहा हूं आपसे कि अगर उदारपंथी समुदाय को आप आगे लाना चाहते हैं तो जाहिर है कट्टरपंथी तत्वों से निपटना चाहते हैं।
जी।
तो कट्टरपंथी तत्वों से निपटने के फिर दो तरीके होंगे आपसे। पहला, आप जो सिस्टम में कट्टरपंथी तत्व हैं उनको बाहर करें। अब सवाल यह है कि इस्लामिक अफेयर्स में वो संस्थाएं कौन सी हैं? वो संस्था हज, हज अफेयर्स, वक्फ बोर्ड, मुस्लिम कल्याणकारी योजनाएं जिसको अल्पसंख्यक कल्याणकारी योजना भी कहा जाता है, और वो सभी सरकारी स्कीम्स और इदारे और आयोग जहां से इस सोसाइटी को सरकार या संस्था या गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट एड्रेस करता है। अगर वही कट्टरपंथी तत्व बैठा है तो वो वेस्टेड इंटरेस्ट के साथ में उन लोगों की आत्मा को संतुष्ट करता रहेगा जिनसे वो दूसरी सैलरी उठाता है।
तो ये बहुत समझने की जरूरत है कि क्या वो देश के लिए काम कर रहा है या वेस्टेड इंटरेस्ट के साथ दूसरे लोगों के लिए, कट्टरपंथी तत्वों के लिए काम कर रहा है। और दूसरा जो इसका पहलू है वो ये कि सिविल सोसाइटी के बीच में सरकार क्या पहल करे जिसके आधार पर कट्टरपंथ पर रोक लगाई जा सके। तो सरकार को चाहिए कि जितने भी सिविल सोसाइटी मूवमेंट समाज के अंदर की गंदगी को समाप्त करने के लिए चल रहे हैं उनको ताकत दी जाए, जिसमें मैं साफ तौर पर कहूंगा कि जिस वहाबी आइडियोलॉजी के खिलाफ खुद सूफी समुदाय खड़ा हुआ है उनको शक्तिमान बनाया जाए, उनकी आवाज को बढ़ाया जाए, मीडिया में प्रश्रय दिया जाए और उनसे जुड़ा हुआ लिटरेचर विश्वविद्यालय और स्कूलों के लेवल पे इस्लामिक स्टडीज में और नैतिक शिक्षा में पढ़ाया जाए।
जी।
जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे कैसे कंट्रोल कर लेंगे?
मैं मानता हूं कि सरकार को चाहिए कि एक Sufism पर एक चैप्टर बनाए और विभिन्न कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में सूफ़ी चेयर की स्थापना करे आप, और वहाँ पर उन सूफ़ी संतों की जीवन और उनकी जीवनी पर बाकायदा तौर पर पढ़ाई जाए, शिक्षाएं दी जाएं, क्योंकि जब तक ये चीज़ें हमारे युवाओं के बीच सामने नहीं ला, नहीं लाई जाएंगी तब तक हम उनकी जीवन की शिक्षाओं से कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे। एक एग्जाम्पल देता हूँ, यहीं दिल्ली में हज़रत महबूब इलाही की दरगाह है। यहाँ आपके दरगाह में एक शख्स आता है और आपको गिफ्ट के तौर पर दो चीज़ें देता है। एक आपको कैंची देता है, दूसरा जो है आपको सुई और धागा देता है। आप जो है आपने कैंची को मना कर दिया और सुई और धागा ले लिया और फिर ये कहा कि हमारा काम सुई और धागे से लोगों के दिलों को सिलना है, लोगों के दिलों को जोड़ना है, कैंची की तरह कतरना नहीं है। तो जब ऐसे बुज़ुर्गों की, ऐसी ऐसे सूफियों की शिक्षाओं को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा और हम उनसे सबक ले सकेंगे कि हाँ, हमें उन सूफिया इकराम की तरह, उन बुज़ुर्गों की तरह बनना है। तो ज़रूरी है कि पाठ्यक्रम में बदलाव किया जाए। इस्लामिक स्टडीज़ के नाम पर, यानी जो यूनिवर्सिटीज़, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में इस्लामिक स्टडीज़ के नाम पर जो सिलेबस चल रहा है, वहाँ से उन लेखकों के आ, उन लेखकों के चैप्टर्स को, सिलेबस को हटाकर उदारवादी सूफी विचारधारा को लाया जाए और ताकि लोगों के बीच एक जो है सूफीवाद की भावना पैदा हो सके।
सूफीवाद की भावना पैदा हो सके। हमारे युवा क्या सोचते हैं इसके विषय पर, आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। हाँ, आप आप बताइए। जी
सर, आपने बताया कि सूफीवाद बिगेस्ट एंटीडोट अगेंस्ट टेररिज्म है, तो आप इसका कारण बता सकते हैं कि हमारा देश सूफी संतों का देश रहा है, तो उस समय से लेकर आज तक क्या कारण रहा है कि इनकी संख्या हमारे देश में घटती रही है?
Sufism की, Sufism का गढ़ सेंट्रल और साउथ एशिया रहा है। पूरी दुनिया में Sufism के बेशक जो पहले पेशवा माने जाते हैं, the first leader of Sufism ही ये माने जाते हैं पैगंबर मोहम्मद साहब, और दूसरे पेशवा माने जाते हैं उनके दामाद हज़रत अली, और उनसे ही पूरी Sufism की परंपरा चली है। और वहां से जितने लोगों ने माइग्रेट किया है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है निखिल, यहाँ जानना बहुत आवश्यक है, इस्लाम पे पूरी दुनिया ने जितनी किताबें लिखी है उससे ज़्यादा अकेले भारत ने लिखी है।
तो मैं कैसे मान लूँ कि Sufism जो है उसका घर भारत नहीं है, या Sufism को के मानने वालों की तादाद कम होती गई है? Sufism का घर दरअसल भारत ही रहा है। इस्लाम अरब से निकला तो उसके लिए माना जाता है कि वो नंगे बदन था, बरहना कहते हैं उर्दू में, और उसको कपड़े और जेवरात और खुशबू मिली फारस में, यानी ईरान और सेंट्रल एशिया में। और कहा जाता है कि इस्लाम फिर वहाँ से चला और उसने जो घर पसंद किया जहाँ उसे रहना था वो भारत है। तो ये कहने का तात्पर्य यह है कि इस्लाम की असली आत्मा उसकी Sufism में है और उसको पूरी तौर पर भारत में जिया जाता है, और भारत में Sufism के मानने वालों की तादाद लगातार बढ़ी है और ये क्रम अब भी जारी है।
बिल्कुल, यानी कि भारत भारत में एक भारतीय परंपरा का अंग है सूफीवाद, और सूफीवाद जो है वो भारत में जिया जाता है। और कुछ सवाल लेते हैं।
Sufism एक तरीके से नॉन वायलेंस पे चलता है, नॉन वायलेंस, शांति, इसके मतलब जो मेन प्रिंसिपल्स होते हैं, अहिंसा इसके मेन प्रिंसिपल है, मगर उसके बावजूद भी इंडिया में बहुत से दंगे देखे जाते हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है?
अहिंसा, अठारह सौ सत्तावन से पहले भारत में हिंदू और मुसलमानों के बीच तनाव नहीं देखा गया, तो सवाल यह है कि तनाव कहाँ से आया? जाहिर है कि जो ब्रिटिश हुकूमत भारत में थी उसको यह समझ में आया अठारह सौ सत्तावन के एक कामयाब अटेम्प्ट ऑफ फ्रीडम को देख के उन्होंने उसको दबा तो दिया, लेकिन उनको यह समझ में आया कि हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ना बहुत आवश्यक है। इसके लिए उन्होंने दो काम किए। पहला, हिंदू दक्षिण पंथ को मजबूत करने वाले लोगों को अपने यहाँ सिस्टम में जगह दी। बिल्कुल वही गलती जो भारत की आज़ादी के बाद से मुस्लिम कल्याणकारी योजनाओं में मुसल, उन मुस्लिम चेहरों को बैठाया जा रहा है जो वहाबी आइडियोलॉजी को फॉलो कर रहे हैं, और बिल्कुल उसी तरीके से अंग्रेजों ने अपने पूरे सिस्टम में जो मुस्लिम अफेयर्स तय करते थे, वहां सऊदी अरब में उस दौर में जो लोग ट्रेनिंग लेके आए थे उनको अपने सिस्टम में जगह दी। नतीजा आप सबके सामने है। अठारह सौ सत्तावन के बाद लगातार दंगे हुए हैं, और आज़ादी हमें कब मिली? नब्बे साल बाद। किस कीमत पे? तीन टुकड़े हुए मुल्क के उसकी उस कीमत पे, और वो कीमत क्या थी? धर्म के आधार पे बंटवारा। तो मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि समाज में जब बहुत मजबूती आती है तो जो भी शोषक राज्य होते हैं वो ये मान के चलते हैं कि समाज को कमजोर करना आवश्यक है, और वो समाज के बीच जहर घोलने का काम करते हैं। इसलिए समाज की जिम्मेदारी बनती है कि उन सभी साजिशों को समझे। आज तीनों राज्यों का आप अगर स्तर देखें, साउथ एशिया में भारत बहुत अग्रणी और तेजी से प्रगति कर रहा देश है, लेकिन हमारे सामने बहुत सारी सामाजिक चुनौतियां हैं जिनका मुकाबला कैसे करेंगे आप? हिंसा का उत्तर हिंसा नहीं है। पाकिस्तान जो धर्म के आधार पर बना और एक वहाबी आइडियोलॉजी को फॉलो करने के साथ ही बर्बादी के कगार पर पहुंच गया। और तीसरा बांग्लादेश जो पाकिस्तान से आजाद हुआ, आर्थिक प्रगति में बहुत नीचे गया, ऊपर आया, वहाबीज ने उसके ऊपर अटैक शुरू किया। आज वहां यह बहस चल रही है कि क्या स्टेट को धर्म छोड़ देना चाहिए। वहां संसद के अंदर बहस शुरू हो गई है। यानी कहने का अर्थ यह है कि धर्म समाज का विषय है, राज्य का नहीं। तो चूंकि राज्य का विषय नहीं है, जहां जहां धर्म राज्य का विषय है वहां आप पाएंगे कि समाज के बीच में गड़बड़ी, गड़बड़ तत्व हमेशा गड़बड़ फैलाते हैं। इसलिए भारत का जहां तक प्रश्न है, हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि धर्म के आधार पर जो लोग समाज को बांटने का काम करते हैं उनको काउंटर किया जाए, और समाज की गंदगी के विरुद्ध अगर समाज के अंदर से आवाज आती है तो वो बहुत मजबूत आवाज होती है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ठीक बात कही है।
बिल्कुल सटीक बात कही है अखलाक आपने, और समाज की भी ज़िम्मेदारी और ख़ास तौर पर हम युवाओं की ज़िम्मेदारी, आप लोगों की ज़िम्मेदारी बनती है कि अगर समाज को कोई बांटने की कोशिश करता है तो आप उठ खड़े हों और आप आवाज़ दें। आपसे ये उम्मीद की जा रही है। जिस सूफीवाद के प्रसार की बात हम कर रहे हैं वो निश्चित तौर पर उसका प्रसार कौन करेगा? आप लोग ही करेंगे, आप लोग ही उसके वाहक बनेंगे। आप लोग से, युवाओं से ही हमारे कुछ और सवाल आप लोगों से अगर आपके पास हो मन में। जी।
मेरा सवाल अखलाक साहब से है। सर, जिस तरीके से आतंकवाद का उदय हो रहा है, आतंकवाद वहाबी विचारधारा का उदय हो रहा है, ये सूफीवाद पर एक प्रश्न चिन्ह नहीं उठाता है?
नहीं उठाता क्या है, उसको तो रिजेक्ट करता है।
जी। आ,
अगर आप, अगर आप देखेंगे सीरिया, लीबिया, लबनान, इराक और काफ़ी हद तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान, यहाँ आप पाते हैं, आपको ये खबरें तो आप पढ़ते हैं पर आपको शायद कम समझ में आती है कि या ये क्या हुआ कि कोई आत्मघाती दस्ता आया और उसने दरगाह में खुद को बम से उड़ा लिया। ये कौन लोग हैं जो मस्जिद में पढ़ती नमाज पढ़तों पे मुसलमान कोई लड़का आता है और खुद को बम से उड़ा लेता है और 150, 150, 200 लोगों को मार लेता है। ये वहाबी आइडियोलॉजी है जिसको हमेशा इस बात का डर लगता है। बिल्कुल शुजात ने जैसा कहा कि समाज में और राष्ट्र में और क्षेत्र विशेष में उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों और समाज को लूटने का काम और स्टेट के नाम पर महिलाओं का लगातार शोषण और बलात्कार का कुचक्र और मानव तस्करी का धंधा वो तब तक नहीं चला सकते जब तक कि धर्म की अफीम के नाम पर वो उसको ना कुचल दें। सूफीवाद तो समाज में जागृति का काम करता है और समाज को एक करता है। तो ऐसी कोई भी चीज जो समाज को जोड़ सकती है वो वेस्टेड इंटरेस्ट वाली ऐसी किन्हीं लोगों को नहीं चाहिए जो मानते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों पर कब्जा किए बिना वो इस देश पूरी दुनिया पर राज ना कर सके।
चलिए, आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। एक और युवा हैं हमारे बीच में, ये कुछ कहना चाह रहे हैं।
आज जो मॉडर्न सोसाइटी है, ग्लोबलाइजेशन का ज़माना है, हम लोग इतना टीवी देखते हैं, म्यूज़िक सुनते हैं, तो मैं सूफ़ी संगीत से और सूफ़ी कल्चर से बहुत ज़्यादा प्रेरित हुआ हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि उसको संगीत के माध्यम से जो आइडियोलॉजी है Sufism की, उसका प्रचार प्रसार ज़्यादा अच्छे से किया जाए।
आपको इस बात पर विचार करना चाहिए कि आप जितनी भी गड़बड़ियाँ सत्ता पक्ष में देखें, राजनेताओं में देखें, ब्यूरोक्रेसी में देखें, अफसरों में देखें, भ्रष्टाचार को देखें, समाज को मजबूत करें, समस्याओं का हल हो जाएगा।
अखलाक, जिस तरह से अभी सवाल यहाँ पर आए, उससे एक चीज़ और समझ में आती है कि तमाम सारे विषय जो यहाँ पर आते हैं, कई बार युवा उनको लेकर दिग्भ्रमित भी रहते हैं और तमाम सारी अगर पॉजिटिव अगर कोई भी पहल भी हो रही है तो उसमें भी पॉलिटिक्स चली आती है। आपको नहीं लगता है कि इन विषयों से कहीं ना कहीं रा, सार्थक राजनीति को जोड़ना चाहिए?
देखिए, मैं राजनीति को बुरी निगाह से नहीं देखता।
जी।
मेरा यह मानना है कि अमेरिका की राजनीति, अमेरिका का लोकतंत्र 200 साल या उससे अधिक का है तो वो उतना ही विकसित है क्योंकि उन्होंने उतना राजनीतिक विमर्श का सफर तय किया है।
जी।
अगर आप यूरोप को देखें, जहाँ वो बेशक इंग्लैंड एक अपने आप को एक राज, राजा के तहत मानता है, परंतु उनका राजनीतिक विमर्श हमसे आगे है क्योंकि उनके लोकतंत्र का इतिहास हमसे ज्यादा पुराना है। मुझे, मेरा, मुझे ऐसा लगता है कि आप कट्टरता को देख के ना घबराएँ, आप राजनेताओं की धर्म के आधार पर की जाने वाली राजनीति से भी ना घबराएँ।
आप धर्म के आधार पर बांटे जाने वाले समाज की उनकी कुचालों से भी ना घबराएँ। आप इसको उस राजनीतिक विमर्श का हिस्सा समझें, यानी आप पहली से दसवीं सीढ़ी पे पाँव नहीं रख सकते। अगर आपका लोकतंत्र सत्तर साल से छोटा है तो मुझे लग रहा है कि अभी आपको लंबा सफर तय करना है। अगर एक बड़ी युवाओं के बीच में एक आमतौर पर मैं सुनता हूँ, हम अमेरिका कब बनेंगे? अमेरिका ने लोकतंत्र पहले प्राप्त किया, अपना राजनीतिक विमर्श पहले तय किया, उन्होंने अपने आप को लोकतंत्र के लिए पहले तैयार किया, और आज अमेरिका में सिविल सोसाइटी स्टेट से ज्यादा मजबूत है, इसमें कहने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। वो अपने ही सरकारों के खिलाफ नारे लगाते हैं, उनको, उनको अपने फैसलों पर विमर्श करने के लिए मजबूर करते हैं। मुझे लगता है कि राजनीति को नेगेटिव दृश्य से नहीं देखना चाहिए। राजनीति अपना सफर अपने हिसाब से तय करती है। हमें सिर्फ यह ध्यान रखना है कि वो इतनी ना भटक जाए कि हमें उसे वापस लौटाने में लंबा, लंबी ताकत लगानी पड़े।
जी, एक बार हम दोबारा वापस लौट जाएँगे जो शिक्षा की बात हो रही थी कि किस तरह से रेडिकलाइजेशन जो हो रहा है सूफीवाद के प्रसार से जो अकट्टरीकरण की तरफ बढ़े, मतलब इसको रेडिकलाइजेशन कम किया जाए। बात अखलाक ने और आपने भी उठाई थी कि मदरसा की जो शिक्षा है उसमें इसका प्रसार किया जाए, इस पर आपके कमेंट्स चाहते हैं।
आ, बिल्कुल आ, मैं आपकी बात से सहमत हूँ। मैं आपको उन मुल्कों की मिसाल देना चाहता हूँ कि जिन्होंने जहाँ पे कट्टरता थी लेकिन उन्होंने अपने सिस्टम में सुधार किया, खासकर एजुकेशन के सिस्टम में क्या ऐसा सुधार किया आ, और उसके बिना पर आज वो मुल्क अमन की गहवारा बने हुए हैं। चेचन्या है, बोस्निया है, तंजानिया है, ये मुल्क हैं और बहुत सारे मुल्क हैं। ये मुल्क 10-15 साल पहले पूरी तरीके से, बार बार यहाँ जिक्र हो रहा है, वहाँ भी आतंकवाद, वहाँ भी वहाबियत से वो पीड़ित थे, लेकिन आज वो मुल्क अमन का गहवारा बने हुए हैं। भारत सरकार को चाहिए कि असल में वाकई में अगर वो सूफीवाद को बढ़ावा देना चाहती या कट्टरवाद को ख़त्म करना चाहती, उन देशों की कार्य प्रणाली का अध्ययन करे और वहाँ से जो उन्होंने लिया हो उसको हिंदुस्तान की शिक्षा प्रणाली में लागू किया जाए। और आज मदरसों में सिर्फ चार परसेंट मुस्लिम स्टूडेंट्स जाते हैं पढ़ने के लिए, यानी मुस्लिमों का सिर्फ चार प्रतिशत वहाँ पढ़ने जाता है। तो ज़रूरी इस चीज़ की है कि मदरसों की जो बेसिक एज, दीनी एजुकेशन है उसके साथ उसमें मॉडर्न एजुकेशन लाया जाए, साइंस और मैथ, इंग्लिश की तालीम वहाँ दी जाए और लोगों को दीन की तरफ जहाँ वो पढ़ते हैं उसके साथ साथ उनको दुनिया भी दिखाई जाए, क्योंकि जब वो दुनिया यानी मॉडर्न एजुकेशन दीन के साथ हासिल करेंगे तो उनको बेहतर रोज़गार मिलेगा, बेहतर करियर मिलेगा।
जी। जी। जी।
जब बेहतर रोज़गार और करियर मिलेगा तो वो उन आ, कट्टर विचारधारा के बहकावे में आसानी से नहीं आएँगे जितना सिर्फ दीन के नाम पर पाए गए एजुकेशन से वो आ जाते हैं।
अखलाक, आप कुछ कहना चाह रहे हैं हमारे?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बहुत अच्छा जवाब शुजा साहब ने दिया, परंतु एक बहुत सोचने की आवश्यकता है, और खासतौर से मुस्लिम युवा अगर हमारे साथ में हैं, कि पिछली कांग्रेस सरकार ने सेंट्रल मदरसा बोर्ड बिल को पास करने की कोशिश की, उसको सारे मौलानाओं ने मिलकर रुकवा दिया। अब उनसे पूछें कि इसके पीछे कारण क्या है। सेंट्रल मदरसा बोर्ड ऐसा क्या दे रहा था जिससे मौलानाओं को डर लगता है? वो भारत सरकार ये चाहती थी उस समय की भी, और मैं चाहता हूं कि जो वर्तमान सरकार है इस बिल को फौरन पास करे। ये सेंट्रल मदरसा बोर्ड बिल दे रहा था ट्रेंड फैकल्टी, लोगों को सैलरी, मदरसों को आधुनिक शिक्षा के का सिस्टम, और साथ ही लेकिन वो उनके हिसाब का ऑडिट। क्या ऐसा तो नहीं है कि ऑडिट से घबराकर इन लोगों ने सेंट्रल मदरसा बोर्ड बिल रुकवा दिया? अगर आज सेंट्रल मदरसा बोर्ड बिल आ जाता है तो काफी हद तक मदरसे से निकलने वाले बच्चे मेन स्ट्रीम के अंदर भारत के विकास में सहयोग दे सकते हैं।
अखलाक। चलिए, आपकी बात फिर किसी उचित फोरम पर एक बार ज़रूर आपको आमंत्रित करेंगे और इस पर चर्चा की जाएगी। फिलहाल मदरसा को मॉडर्नाइज करने की ज़रूरत है, जैसे कि शुजात साहब ने कहा, और निश्चित तौर पर यह भी इस चर्चा का लब्बोलुआब निकल कर आया कि सूफीवाद के प्रसार की बेहद ज़रूरत है ऐसे समय में जब कट्टरता, अतिवाद, आतंकवाद अपने को फैलाने की कोशिश कर रहा है और भारत ही नहीं पूरी दुनिया भर में इससे लोग इससे निपटने की तैयारी में है। और सबसे ख़ास बात यह है कि हमारे युवा, हमारे जो साथी हैं, वो ही इसके वाहक बनेंगे, वो ही इसका प्रचार प्रसार करेंगे, वो जो सूफीवाद की शिक्षाएं हैं उसको आत्मसात करेंगे और समाज में इसको सामने लेकर के जाएंगे। और जो अगर कुछ इनके भटके हुए युवा साथी हैं तो उनको भी समझाने का काम हमारे यही युवा साथी करेंगे। फिलहाल आज की इस चर्चा में बस इतना ही। आप हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।